आपके पास redmi note 13 है, 13 pro है, प्लस है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप caller ID and spam call की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, फ्रॉड कॉल से अपने फ़ोन को प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप डायलर पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, caller id and spam का एक ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अगर ये ऑप्शन बंद है तो आप इसको ऑन कर लेंगे। और ये होता किस लिए है कि see caller ID and spam ID, जैसे ट्रू कॉलर होता है ना कि जिसका नाम होता है वो स्क्रीन पे आ जाता है, जिस और कहाँ से कर रहा है, क्या कर रहा है, वो सब लिखा हुआ आ जाता है, बिजनेस पर्पस के लिए है या कैसा है। अब फिल्टर spam call को अगर ऑन कर देते हैं तो जो जेन्युइन कॉल है सिर्फ वही आप तक रिसीव हो पा, मतलब आ, आ सकती है। जो फ्रॉड कॉल है वो बैक साइड में ही फिल्टर होके ब्लॉक हो जाती है, ठीक है। अब spam call वही जिसके नंबर पे काफ़ी सारी कंप्लेंट होती है, जैसे कि आपको कोई कॉल आया, कोई फ्रॉड कर रहा है या कुछ भी, आपने कंप्लेंट मार दी तो वो कॉल फ्रॉड कहलाती है, तो ये आप तक नहीं पहुंचेगी, इसको ऑन कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे करके आप सेटिंग कर लीजिएगा। और एक चीज़ और कि कई लोगों का caller ID and spam call work नहीं करता है, क्योंकि मैं यहाँ पे ना ऐप्स पे जाके डिफ़ॉल्ट ऐप उनका सिलेक्टेड नहीं होता है caller ID and spam call के लिए, तो जो डायलर है वो अपना वाला सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे काम करेगा, अदरवाइज़ नहीं करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।